हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Easy Sewing Tutorials में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ Kurti या Dress पर ज़िप लगाने का बहुत ही आसान तरीका। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने Kurti की कटिंग की हुई है और round shape neck line cut की है। Neck line six inch deep है। टोटल लेंथ है ट्वेंटी थ्री इंच। Zipper को आप एटीन इंच या नाइनटीन इंच तक लगा सकते हैं हिप राउंड से ऊपर। यहाँ मैं Zipper की लेंथ रख रही हूँ सेवनटीन इंच। आप देख सकते हैं मैं शोल्डर से मेजर कर रही हूँ। अब सेम लेंथ को नेकलाइन से मेजर करेंगे तो ये आ रहा है ट्वेल्व इंच। मैं कॉन्ट्रास्ट कलर का Zipper यूज़ कर रही हूँ और यहाँ मैं Zipper पर भी सेम लेंथ मार्क कर दूँगी। अब Kurti की सेंटर से कटिंग कर लेंगे जहाँ तक हमने ज़िप का निशान लगाया है। यहाँ मैंने कॉन्ट्रास्ट कलर के फैब्रिक की पट्टी ली है और इसकी लेंथ मैंने Zipper की लेंथ से डेढ़ से दो इंच ज़्यादा ली है और इसकी चौड़ाई रखी है मैंने थ्री इंच। इस पट्टी की बैक साइड पर मैंने पेपर फोम लगाई है और दोनों तरफ पॉइंट टू फाइव इंच का दबाव रखा है और उसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। अब इस फोल्ड पर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। इसी तरह मैं दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लूँगी और सिलाई लगाने के बाद ये पट्टी इस तरह दिखेगी। इस पट्टी को मैंने सेंटर से फोल्ड करके एक बार प्रेस कर लिया है। अब Kurti के सेंटर को पट्टी के सेंटर के साथ जोड़ेंगे इस तरह और दो पॉइंट का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। आपने दो पॉइंट यानी पॉइंट टू फाइव इंच से ज़्यादा का मार्जिन नहीं लेना है। नीचे की तरफ आते हुए कट के बिल्कुल पास आ जाएंगे और हल्की वी शेप की तरह सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। अब मैं इसकी सेंटर से कटिंग कर दूँगी। बिल्कुल एंड तक कटिंग करनी है, बहुत ही ध्यान से, धागा नहीं कटना चाहिए।
अब इस पट्टी को Kurti की रॉन्ग साइड की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ मैंने पट्टी को फोल्ड करके अच्छे से प्रेस कर लिया है और ये इस तरह दिखेगी। आप Kurti पर Zipper लगाएंगे और उसके लिए मैं यहाँ Zipper फुट यूज़ कर रही हूँ। Zipper को खोलेंगे और Zipper की सीधी साइड को इस ब्लैक पट्टी के ऊपर रखेंगे। Zipper को इस सिलाई से मैच करना है और साइड में सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है और सीधी साइड से ही इस तरह दिखेगी। ये सिलाई हमने लगाई थी सिर्फ Zipper को पक्का करने के लिए। अब एक और सिलाई लगाएंगे बिल्कुल Zipper के साथ साथ इस तरह। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है और सीधी साइड से अब ये इस तरह दिखेगा। इसी तरह मैं दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लूँगी। यहाँ मैं सिलाई नीचे से ऊपर की तरफ लगा रही हूँ। पहले Zipper को पक्का करने के लिए सिलाई लगाएंगे और अब बिल्कुल Zipper के साथ साथ सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। अब जो ये एक्स्ट्रा Zipper है इसकी कटिंग कर देंगे। उसके लिए नीचे से Zipper को पक्का करना होगा और उसके लिए यहाँ मैंने कपड़े का पीस लिया है। इसे एक बार फोल्ड करेंगे। जो बंद वाली साइड है उसे ऊपर की तरफ रखेंगे और इस तरह Zipper के नीचे लगाएंगे। एक बार Zipper के ऊपर इसे फोल्ड करेंगे और नीचे की तरफ और साइड की तरफ एक सिलाई लगा लेंगे।
तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। साइड की सिलाई आपने सिर्फ कपड़े के ऊपर लगानी है, वो Zipper के ऊपर नहीं आनी चाहिए। अब एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे और Zipper की भी कटिंग कर देंगे। अब इस कपड़े को सीधी तरफ मोड़ लेंगे इस तरह और इसकी नीचे वाली साइड पर भी सिलाई लगा के इसे बंद कर देंगे। तो यहाँ हमने नीचे से Zipper की फिनिशिंग कर दी है और इसी के साथ Kurti पर Zipper लगकर तैयार है। आप देख सकते हैं दोनों साइड से बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ रही है। अब मैं आपको बताऊंगी Dress पर या Kurti पर जिन पर बॉडीज़ अलग से जुड़ता है उस पर Zipper कैसे लगाना है। तो यहाँ मैंने बॉडीज़ की कटिंग की हुई है और यहाँ मैंने आधा इंच का दबाव रखा है। अब इसकी सेंटर से कटिंग कर लेंगे और यहाँ मैं नेक लाइन का निशान लगाऊंगी। तो इस लाइन को सेंटर लेते हुए मैं नेक विड्थ का निशान लगाऊंगी थ्री इंच पर। नेक डेप्थ है सिक्स इंच। फिर से नेक विड्थ का निशान लगाएंगे थ्री इंच पर और इन पॉइंट्स को जोड़ देंगे। यहाँ मैं round shape neck line draw कर रही हूँ। अब Zipper अटैच करेंगे। जो मार्जिन के लिए कपड़ा रखा था उसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। अब Zipper की सीधी साइड को फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर रखेंगे इस तरह। Zipper को इस लाइन से मैच करेंगे और साइड में सिलाई लगा लेंगे Zipper को पक्का करने के लिए। तो आप देख सकते हैं सिलाई लगा ली है और सीधी साइड से अभी ये इस तरह दिखेगा। अब बिल्कुल Zipper के किनारे पर सिलाई लगानी है। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है और आप देख सकते हैं सीधी साइड से प्रॉपर फिनिशिंग आ गई है। इसी तरह मैं दूसरी साइड पर भी Zipper अटैच कर लूँगी। तो यहाँ मैंने Zipper अटैच कर लिया है। अंदर वाली साइड की फिनिशिंग के लिए यहाँ पर इंटरलॉक कर लेंगे और इंटरलॉक करने के बाद ये इस तरह दिखेगा। अब जो एक्स्ट्रा Zipper है उसकी कटिंग करनी है, लेकिन उससे पहले उसे लॉक कर लेंगे। इसके लिए मैंने फैब्रिक का एक छोटा सा पीस लिया है। इसे एक बार फोल्ड करेंगे, बंद वाली साइड को ऊपर की तरफ रखेंगे और Zipper के ऊपर इस तरह फोल्ड करके नीचे वाली साइड पर और साइड पर सिलाई लगा लेंगे। अब एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे और एक्स्ट्रा Zipper की भी कटिंग कर देंगे।
अब इस कपड़े पर नीचे की तरफ सिलाई लगाकर इसे बंद कर देंगे। तो Zipper लगकर तैयार है। यहाँ आप नीचे स्कर्ट अटैच कर सकते हैं। तो इसी के साथ बॉडीज़ पर Zipper लगकर तैयार है और आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग लग रही है। Thank you मेरा वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे वीडियोस देखने के लिए। मैं फिर मिलती हूँ आपसे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।